नमस्कार दोस्तों, मैं Raj Shukla UP board high school के इस नंबर वन चैनल में आपका स्वागत करता हूं। आशा है एकदम आप मस्त होंगे और पढ़ाई तो आप एकदम ज़बरदस्त चली रहोगी। आज उसी में से हम क्या है एक और नए टॉपिक के बारे में पढ़ने वाले हैं, जानने वाले हैं क्या होता है। हम लोग ने बहुत चीज़ें पढ़ी हैं, लेकिन इसका एक कुछ टॉपिक होते हैं जहाँ पे बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं कि ये होता क्या है। हर जगह पढ़ लिए, बुक में पढ़ लिए, बहुत सारी वीडियो देख लिए, लेकिन हमें कंफ्यूजन हमेशा बनी रहती है कि ये होता क्या है। तो इसके बारे में हम ढंग से जानेंगे। साथ में जो इस चैप्टर जो जिसमें ये बेस है ना, उसके बारे में हम ढंग से जानने वाले ये होता क्या है, यानी हमारे बहुत प्यारे प्रकाश अंकल के बारे में जानने। प्रकाश अंकल हैं क्या? अरे प्रकाश अंकल मतलब वही लाइट जो सूरज से आ रही है, कहीं से भी आ रही है, ये है क्या, इनके बारे में भी थोड़ा परिचय करेंगे। फिर उसके बाद जो हमारा इस चैप्टर का जो मेन टॉपिक, जहाँ पे बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं, उन टॉपिक को मैं लाए हूँ और इनके बारे में हम एकदम से क्या धज्जियाँ उड़ा के गर्दा उड़ा देंगे। इनके बारे में एक एक चीज़ आपको एकदम से क्लियर करके रख देंगे। इसमें डाउट तो रहना नहीं चाहिए। मतलब क्या रह गया, अगर पढ़ा दिया गया, हम भी पढ़ा के चले गए और आप में डाउट बना रह गया ना, तो उस आपके बुक्स में पढ़ने में, आपके और कहीं से पढ़ने में और फिर हमारे पढ़ाने में डिफरेंस ही कह रह गया, तो ये डिफरेंस आपका नहीं रहने वाला है। यहाँ पर हम इन जो टॉपिक्स को लाए हैं ना, इनको तो एकदम से साफ करके ही जाएंगे, मजा आ जाएगा पढ़ करके। बस क्या है, पूरी वीडियो को अंत तक जरूर देखना, जान लेना जो कॉन्सेप्ट है जहां पर आपको डाउट हो रहा है ना, वो एकदम से क्लियर हो जाएगा। ना क्लियर हो तो ये मेरी गारंटी, आप यहाँ पे जरूर करके जाओगे और वीडियो जरूर लाइक करके जाओगे कि सर ने आपने बहुत मेहनत से पढ़ाया है और मेरा ये कॉन्सेप्ट तो एकदम से क्लियर ही हो गया है, इसमें मेरे कोई डाउट ही नहीं रह गया है। तो मेरा क्या है, इतना आपसे वादा है, बस आप अंत तक इस वीडियो में लगे रहिएगा और बस शुरू करते हैं। तो यह क्या है, हमारा जो चैप्टर है ना, वो है क्या, प्रकाश का परावर्तन। जो ये हमारा चैप्टर है ना, उसी के कुछ टॉपिक है ना जो हम पढ़ने वाले हैं। तो हमारा जो चैप्टर है प्रकाश का परावर्तन एवं अपवर्तन, इसका जो एक हमारा क्या बोलते हैं प्रकाश है ना मेन, सॉरी जी हमारा प्रकाश है ना, ये बहुत ही मेन है। ये प्रकाश ही ना हो तो कुछ होने वाला है नहीं। और तो इन्हीं के गुण के बारे में पढ़ना है तो पहले ये क्या है ना, इनके बारे में हम जान लेते हैं, क्योंकि अगर यही नहीं जान पाए तो आगे जो इनके गुण है, जो चीज़ें इनके जैसे हो रही, जो बदलाव हो रहे हैं, तो उनका मतलब ही क्या रह जाएगा। बिल्कुल, तो हम ये है प्रकाश अंकल के बारे में भरपूर चर्चा करने वाले हैं कि प्रकाश अंकल हैं क्या, क्या इनके काम है। और भाई ये बात जाने ना कुछ हो या ना, चाल के तो मत पूछो, इतना तेज चलते हैं, मुझे लगता है दुनिया में अभी तक मेरे नहीं सब साइंटिस्ट का भी कहना है कि इतना तेज तो कोई चल ही नहीं सकता जितना तेज ये चल लेते हैं। हाँ, बहुत तेज चलते हैं। अभी बात करते हैं ना कितनी चाल है, सब पता है। तो प्रकाश ये एक प्रकार की ऊर्जा है। क्या है ये? एक प्रकार की ऊर्जा है, ये एक प्रकार की एनर्जी है जो क्या करती है, हमें खुद तो दिखाई नहीं देगी, ऐसी चीज़ है, ऐसी ऊर्जा खुद तो दिखाई नहीं देगी, लेकिन हमें दूसरी चीज़ों के देखने में सहायता प्रदान करती है। यही प्रकाश ही एक ऐसी चीज़ है ना जिसकी वजह से हम अपने आसपास कुछ भी है, तुम मुझे देख पा रहे हो, मैं तुम्हें देख पा रहा हूँ, तुम अपने मम्मी को देख पा रहे हो, मम्मी तुमको देख पा रही है कि कैसे तुम पढ़ रहे हो, कि शैतानी कर रहे हो, कि बीच क्लास में तुम रील्स देख रहे हो, वो कौन किसकी वजह से हो पा रहा है, केवल केवल इस प्रकाश की वजह से। हाँ, बस क्या है, कुछ प्रकाश दिन में रहता तो हमारे सूर्य भगवान देते हैं, वो नहीं रहता तो हमारी गवर्नमेंट जो बना के दी है, ये जो हमारे साइंटिस्ट ने बना के दी, क्या बिजली, क्या है बिजली। और बिजली के बाद वो हमारे एडिसन आए, अगर वो ना होता तो भाई कुछ हो ही नहीं पाता, रात के समय एकदम अंधेला, वही लालटेन जला के काम करते। तो क्या एडिसन ने हमें बल्ब दिया, उसी वजह से हमने क्या है चीज़ें देख पा रहे हैं। तो उससे भी क्या है, प्रकाश एक प्रकार की ऊर्जा है जो हमें क्या करती है, चीज़ों को देखने में सहायता प्रदान करती है। और क्या चीज़ होती हैं, ये चुंबकीय तरंगों के रूप में संचरित करता है। हाँ, ये बात जाना प्रकाश है भाई, देखो कुछ ना, अब मैं अंकल की बात कर रहा हूँ तो अंकल भाई कोई भी अंकल होंगे तो उसमें कुछ अच्छाई होती है तो कुछ बुराई भी होती है। तो इनमें क्या है, बहुत सारी बुराई भी हैं, तो मतलब कुछ ऐसी किरणें इनमें पाई जाती हैं, अल्ट्रावायलेट की रेज, तो वो क्या है थोड़ा हानिकारक होती हैं। तो हमारी हानिकारक चीज़ है तो कुछ ना कुछ तो उसके लिए मीडियम हमारा दो अर्थ माता कहती भैया धरती माँ, वो तो रक्षा करने के लिए हम लोग बैठी है ना, तो उन्होंने अपने चारों तरफ ऐसे आवरण बनाया हुआ है, किसका, ओजोन लेयर का। वो प्रकाश अंकल के उन गुणों को कहते बेटा अब निकल लो यहाँ से, तुम्हें तो हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। तो क्या करते वो तो उनको बाहर वहाँ से कल्टी मार वाला भगा देती हैं। हाँ, कुछ चीज़ें जो अच्छी होती हैं, जो उनके लिए हमें ज़रूरत है अर्थ में, उनकी क्या है, उनके बिना काम चलने वाला नहीं, उन रेज को यानी उन प्रकाश किरणों को आने देती है। अदरवाइज जो उसमें हानिकारक चीज़ होती है उनको वहीं से दूर से ओजोन लेयर से ही भगा दिया जाता है। ठीक है, तो क्या है, जो विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में चरण संचरित होती है, इसका ज्ञान हमें आंखों द्वारा प्राप्त हो सकता है। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य दो है, जो प्रकाश में क्या है सात रंगे पाए जाते हैं, ये तो आपने पढ़ा ही होगा, बहुत चीज़ें आपने जान चुके, बस उसमें कि जहाँ पर आपको दिक्कत हो रही है ना, मैं उन टॉपिक्स को बस लाया हूँ। तो कह रहा है जो प्रकाश की जो तरंग दैर्ध्य होती है वो उनतालीस सौ से कितनी होती है, अठहत्तर सौ एंगस्ट्रॉम के बीच में ही होती है, इससे ज़्यादा नहीं होती है। और प्रकाश में तरंग प्रकृति के साथ साथ कण प्रकृति भी पाई जाती है, ये आपको क्या बहुत जाके आगे मिलने वाला है। तो याद रखना प्रकाश तरंग के रूप में भी चलता है और कण के रूप में भी चलता है। हाँ, याद रखना प्रकाश कण के रूप में चलता है, इसे दोहरी प्रकृति भी बोला जाता है, प्रकाश की दोहरी प्रकृति भी बोला जाता है। बट अभी यहाँ पर आप जान लो कि प्रकाश तरंग के रूप में भी है और कण के रूप में चलता है। बस मैंने आप क्या है थोड़ा इनके जो गुण है ना, गुण अवगुण, उनके बारे में थोड़ा परिचय करा है। लेकिन हमारा जो मेन टारगेट है ना, जो आपके सिलेबस में है ना, वो जो प्रॉब्लम आपको क्रिएट कर रहा है ना, उस प्रॉब्लम को मुझे दूर करना है कि ये हर जगह पढ़ लिए, चीज़ें क्लियर नहीं हो रही, तो उसके बारे में थोड़ा सा तो यही कह रहा है। आगे देखो तो प्रकाश के कुछ घटनाओं में तरंग तथा कुछ घटनाओं में कण का, का रोल, यहाँ पे देखो कण, कण माना जाता है, इस वजह से इसको क्या प्रकाश की दोहरी प्रकृति कहते हैं, मतलब कण के रूप में भी काम कर रहा है, तरंग के रूप में भी काम करता है। इन दोनों का लफड़ा देख करके हमने बोल दिया भैया ये दुई मुहा आदमी, ये अंकल जो है ना, ये मतलब कि <laughs> इधर काम करते हैं इधर भी काम कर लेते हैं, मतलब दो दो चीन के राज में, मतलब कि आगे भी चलते हैं पीछे भी, कैसे आदमी है, तो थोड़ा कुछ दो गुण पाए जाते हैं, इसलिए दोहरी प्रकृति का बोल देते हैं। और एक बात जाने ना, क्या कह रहा है कि प्रकाश की कण प्रकृति के अनुसार वो प्रकाश की ऊर्जा के छोटा छोटे बंडल के रूप में चलता। हाँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने स्टैंडर्ड में किसी भी बच्चे से बताओगे ना कि यार ये चीज़ ऐसा होता है, तो उसके लिए भी कुछ नई ही होती। हाँ बिल्कुल जान लो कि क्या है, जो प्रकाश होता है ना, ये जो चलता है, इसमें क्या है, प्रकाश जो ऊर्जा के छोटे छोटे बंडल होते हैं, क्या होते हैं, यह पैकेट के रूप में होता है, जिन्हें हम फोटॉन कहते हैं। क्या कहते हैं, फोटॉन कहते हैं। जो प्रकाश जैसे जा रहा है ना, ऐसे ऐसे, अब देखो तरंग है तो तरंग वेव के रूप में ही चलेगा ना, ये ऐसे थोड़ी हटे बस सीधे सीधे निकलेगा ना, ना थोड़ा वेव के रूप में चलेगा। और यही जो इसमें क्या है, छोटे छोटे प्रकाश के बंडल पाए जाते हैं, और ये बंडल ही किसके मिले हुए बने होते हैं, फोटॉन के। किसके बने होते हैं, फोटॉन के। और प्रकाश के वेग की गणना सबसे पहले रोमर ने की थी। किसने की थी, रोमर एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने देखो कोई चीज़, अब प्रकाश की चाल ये होती थ्री इंटू टेन की पावर एट, क्या होती है, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। भैया कोई अंजदुआ तो हम नहीं बोल देंगे भैया बहुत तेज चलता है, अरे बहुत तेज चलता, कितना तेज चलता है, ऐसे तो नहीं सब आए अरे प्रकाश तो बहुत तेज चलता है हम जानते हैं यार, पड़ोसी वाले हैं वो गाड़ी लेके भाग जाते हैं, ऐसा नहीं। तो कुछ ऐसा चीज़ होगा ना, उसको हमने मेजर किया होगा ना, बस ऐसे थोड़ी पता है यहाँ प्रकाश तेज से चलता ना मुन्ना ना, ऐसा कोई सीन नहीं है। उसका मेजर किया था, किसने किया था, वही वो बता रहे हैं, रोमर नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या है बताया कि भैया प्रकाश ऐसे वैसे नहीं है, प्रकाश की थोड़ी बहुत स्पीड नहीं है, बस ऐसे मान लीजिए हाँ प्रकाश की बस बहुत तेज चलता ना, उसकी स्पीड इतनी है, कितनी, थ्री इंटू टेन की पावर एट मीटर पर सेकेंड। अरे नॉर्मल बोलिए ना सर, अरे नॉर्मल भी सुन लो ना, क्या होता है तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड बोल दो, कितना, इतना तो जानती ही होगा ना, तीन लाख। सोच के देखो एक सेकंड में तीन लाख किलोमीटर। अगर आपकी गाड़ी जब चलती है ना सौ किलोमीटर में, आ, जब पापा गाड़ी चलाते हैं तो क्या होता है, मुंह फूलता है ना, तो सोच के देखो अगर इस स्पीड से किए चलोगे तो क्या होंगे आपके साथ, मज़ा ही आ जाएगा। अरे मज़ा के साथ अब मज़ा लेने का लायक ही नहीं रहेंगे, बिल्कुल सारा खेला ख़त्म हो चुका है। क्योंकि इतना जब स्पीड होगी ना तो हमारी बॉडी जो है इतनी स्पीड के साथ चीज़ें सर्वाइव ही नहीं कर पाएगा, क्योंकि बहुत तेज़ है ये, धज्जियाँ उड़ जाएंगी आपकी। आओ अब हम लोग अपने <coughs> जो चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है उसके बारे में क्लियर कर लेते हैं। भैया मेन मुद्दा में सर आप पहुंच नहीं रहे उतनी देर से, क्या है कि आप बस पता नहीं क्या क्या चीज़ें बताई जा रहे हैं, तो मेन मुद्दे में हम लोग पहुंच जाते हैं कि जो प्रकाश का क्या है अपवर्तन। देखो बात ये होता है ना, प्रकाश का अपवर्तन हम पढ़ लिए, लेकिन प्रॉब्लम ये फंसती है कि विरल से सघन में जा रही है, ये सघन से विरल में जाती है, ये है क्या, ये मुद्दा क्या चीज़ होता है कि भाई कौन सरल है कौन सघन है। तो याद रखना पहले सरल विरल और सघन समझ लो। जिसमें प्रकाश की चाल जो थी ना वो अगर तेज है, क्या है, तेज है, वो क्या है, विरल होगा। और उससे किसी और में थोड़ा कम हो गई, जहां प्रकाश की चाल जिस माध्यम की कम हो गई वो सघन हो जाएगा उसके लिए। क्या हो जाएगा, जैसे क्या है कि अगर हवा में या फिर वायु में या फिर निर्वात में प्रकाश की चाल तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड है, वो क्या है, विरल हो जाएगा। कब, जब प्रकाश पानी में जाएगा, क्योंकि उसके प्रकाश की चाल उसमें थोड़ी कम हो जाती है। अगर वो जैसे कम हुई प्रकाश की चाल, वही वो हमारे के लिए जहां ज्यादा है वो विरल होगी, जहां कम है वो सघन। सिंपल में याद रखना, जहां प्रकाश की चाल ज्यादा है, सिंपल में कहा है, जहां प्रकाश की चाल, जहां प्रकाश की चाल मैक्स, तो वो क्या होगा, जहां चाल ज्यादा है वो होगा हमारा विरल। इतना सिंपल। जहां प्रकाश की चाल मैक्स है, सबसे ज्यादा है, वो हमारा विरल हो गया, और उससे कम कहीं पर भी थोड़ा सा वो हमारे लिए सघन हो जाएगा। जहां पर भी मुद्दा हुआ, क्यों मैं प्रकाश की बस बात नहीं कही कि निर्वात में वाई बात नहीं कर रहा हूं, जहां पर, जहां पर दो माध्यम मान लो दिए हैं, जिस माध्यम में भी प्रकाश की चाल ज्यादा होगी वो विरल होगा, जहां प्रकाश की चाल कम होगी वो सघन। इतना बस सिंपल याद रखो, जहां प्रकाश संख्या तेजी से जा पा रहे हैं वो विरल है, जहां धीमे से जा पा रहे हैं वो सघन है। बस ज्यादा कुछ और करने की जरूरत नहीं है। आगे आओ, तो वही चीज अब नियम पहले देख लेते हैं। अब विरल सघन तो मुझे पता है कि आपको क्लियर ही हो गया होगा। क्या कर रहा है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में तिरछा होकर के, अरे हाँ, क्योंकि ये बात जाने ना, अगर प्रकाश की किरण माद कोई ये माध्यम है, क्या है, मान लो, मान लो ये एक हमारा क्या है, ये माध्यम था, ये हमारा पहला माध्यम एक है, माध्यम एक, और ये है माध्यम दो। भाई देखो अब एक ही माध्यम का हो प्रकाश का अपवर्तन हो जाए तो लोचा है, हो ही नहीं सकता। तो हमने क्या माना, माध्यम एक है और उनके बीच का ये तल है, क्या है, तल है, ठीक है। अब तल के लंबवत हमने खींच दिया एक अभिलंब, ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा तल है, क्या है, तल है, और ये क्या है हमारा अभिलंब, क्या है, अभिलंब, ठीक है। ये तो हमारा क्लियर है। आगे कुछ बताइए सर, अरे परेशान क्या हो रहे मेरे अल्लाह, सब चीज बताएंगे। अगर बताओ प्रकाश की किरण मैंने वहां पे लिखा तिरछा ले जाते हैं, तो सीधा क्यों में क्या दिक्कत है, सीधा में बहुत बड़ा लफड़ा हो जाएगा। क्या लफड़ा हो जाएगा, अगर प्रकाश की किरण क्या है, अगर प्रकाश की किरण धोखे से एकदम ऐसे पड़ गई, ये सीधा मतलब कि तल के एकदम लंबवत चली जाए, प्रकाश की किरण कैसे जा रही है, तल के लंबवत जा रही है, तो याद रखना उसका अपवर्तन ही नहीं होगा। क्या है, अपवर्तन ही नहीं होगा। क्यों? कि वो सीधी चली जाएगी, उसमें बीच में क्या है, कोई इसका माध्यम का कोई फर्क ही नहीं पड़ेगा, वो सीधे एकदम कट्टा जीरो एंगल अगर बनाया, किससे, हमारे अभिलंब से जब प्रकाश की किरण क्या करे, अभिलंब से जीरो एंगल बनाए या फिर तल से 90 डिग्री पे जाए, तो बस साफ साफ बोल देना कि प्रकाश का अपवर्तन नहीं होगा, बिल्कुल एकदम कतई नहीं होगा, साफ साफ फैक्ट है, बस इसमें कोई दो राय नहीं करना। वो माध्यम कोई सा भी, चाहे विरल से सघन में जा रही हो या सघन से विरल में जा रही हो, इसलिए मैंने ना यहाँ पे विरल लिखा ना सघन लिखा, बस ये बात दी कि अगर एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रकाश की किरण तल के लंबवत गिर रही है या फिर क्या अभिलंब के जीरो क्या है डिग्री बना रही है, तो क्या है उसका अपवर्तन नहीं होगा। बिल्कुल सही सुन रहे हो, उसका अपवर्तन नहीं होगा तनकु रच्चो भर। आगे देखो, तो इतना तो क्लियर है ना। अब आगे आओ, तो यहाँ पर उसने ये बात बोली, क्या बोली कि तिरछा होकर जाता है तो दूसरे माध्यम में संचरण की दिशा परिवर्तित हो जाती है। हाँ, तो सिंपल में जान लो होता क्या है, जब कोई प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में इंटर की, मतलब एक घर से दूसरे घर में घुसी, तो क्या होता है, उसकी नजरें तिरछी हो जाती हैं, मतलब क्या जाना कहीं और चाहिए था, चला कहीं और जाएगा, मतलब वो अपने रास्ते से क्या होगा, भटक जाएगा। क्या हो जाएगा, अपने रास्ते ऐसे आया, जाना सीधा था ना, ये तो इधर भटक जाएगा, ये तो उधर चला जाएगा, मतलब एक बात जाने ना, वो अपने जहां से आज सीधे सीधे जा नहीं पाएगा, बस मतलब उसका रास्ता पथभ्रष्ट हो चुका बेचारा। अब रास्ते में तो हमें लाने वाला काम नहीं कर पाएंगे, मतलब जो बिगड़ गए सो बिगड़ गए, क्या कर सकते हैं। तो वही है, बस वही बिगड़ने वाली कहानी यहाँ पे सम-, समझने वाले हैं कि जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में एंटर करती है तो वो अपने मार्ग से क्या हो जाती है, विचलित हो जाती है। ठीक है, अब आगे तो हाँ आगे भी देखते हैं, परेशान ना हो, मजा आ जाएगा। तो क्या कर रहा है, जब प्रकाश की किरण, दो याद रखना, दो तरीके से होते हैं इसमें, जब विरल से सघन में जा रही हो और सघन से विरल में जा रही हो, दो कॉन्सेप्ट है माइंड में। यहाँ पे बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं कि होता क्या है लोचा। पहले तो विरल से सघन में कमजोर रहती, कंफ्यूज रहते, विरल सघन क्या है, तो विरल याद रखना बताया, जहां प्रकाश की चाल ज्यादा हो वो विरल हो जाएगा, जहां प्रकाश की चाल कम हो वो सघन हो जाएगा। अब आगे का लोचा समझो, ये हमारा तल है, क्या है, ये हमारा तल है, बिल्कुल हाँ तल है। फिर क्या हुआ, ये हमारा अभिलंब है, बात तो क्लियर समझ में आ रही है। तो क्या है कि ये हमारी जब प्रकाश की किरण जो आती है उसे हम आपतित किरण कहते हैं। क्या कहते हैं, आपतित किरण कहते हैं। और तल के दूसरी तरफ जब वो चली जाती है उसे हम अपवर्तित किरण कहते हैं। क्या कहते हैं, जब वो तल के आगे चली जाती है उसको अपवर्तित करते हैं। अभी हम ये, ये नहीं बोल रहे हैं कि मुड़ रही किधर नहीं, बस इतना याद रखना, जो किरण तल पे आके टकरा रही है वो आपतित, और उसके बाद वो अपवर्तित जो हो रही है, मतलब जो आगे बढ़ रही है वो अपवर्तित किरण, बिल्कुल इतना समझ लेना। अब देखो, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से, किस माध्यम से? विरल माध्यम से, मतलब विरल याद है ना, वही वही विरल माध्यम से अगर सघन माध्यम में गई, विरल माध्यम से अगर वो सघन माध्यम में गई तो याद रखना वो अभिलंब की ओर, किसकी ओर? अभिलंब की ओर झुक जाएगी। ये ये अभिलंब है ना, तो इसकी तरफ झुक रही ना, देखो इसे, इसका रास्ता बेचारी ऐसे था, लेकिन इसका रास्ते से भटक गई है, बिछड़ गई है और क्या है, अभिलंब की ओर आ गई। कब होगा? जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से कहा जाए, सघन माध्यम से, तो ये अपने रास्ते में क्या आ गई, भटक गई। अच्छा फिर दूसरे में क्या हुआ? कहा देखो ना, फिर दूसरे में अब क्या आ रही है, प्रकाश कठोर माध्यम से चलती आ रही थी, बेचारे बड़ी दिक्कतों का सामना करती, यानी सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी। यहाँ क्या था, आसान माध्यम से गई, फिर कठिन वाले माध्यम में जा रही है, मतलब वहां से जाने में उसको दिक्कत हो रही है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे बेचारी पढ़ने संघर्ष करते हुए जा रही है, और फिर एकदम सस्ते वाले रास्ते में, तब पर भी क्या हो रहा है, बेचारे का कठिन वाली आदत पड़ी है, सस्ते वाले में डालोगे तो बच्चा तो संभाल पाएगा ही नहीं सिचुएशन को। तो क्या है, तो यहाँ पे प्रकाश की किरण, यहाँ पर भी देखना वही जो प्रकाश की किरण आ रही है वो आपतित, और जब प्रकाश जो अपवर्तन हो रहा है उसके बाद अपवर्तन के बाद जो भी प्रकाश की किरण होगी वो हमारा क्या होगी, अपवर्तित किरण कहलाएगी। तो यहाँ पे देखो तो ये प्रकाश की किरण क्या है, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाए, यहाँ पे क्या था, विरल से सघन में गई थी, यहाँ सघन से कहाँ जा रही है, विरल माध्यम में जा रही है। जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है ना, तो यहाँ पे देखो लफड़ा यही होता है कि वो क्या होता है, अभिलंब से दूर भागती है। और ये बात याद रखना, इसी पे बेस्ड हमारे दोनों आगे के नियम, यानी क्रांतिक कोण और क्या है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, इसी पे बेस्ड है, इस पे नहीं है। इसको याद रखना, इसको समझ कर रखना, एक भी भूलने ना पाए। कब होता है ये, जब प्रकाश अभिलंब से दूर कब हटती है प्रकाश की किरण, कब हटेगी, जब कह देना जब सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाए। किसमें, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो क्या होती है, अभिलंब से दूर हटती है। बस इतना याद रखना। इतने ही से हमारे जो दोनों नियम है ना आगे के, क्रांतिक कोण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन, यूं समझ में आ जाएगा। और यहीं पर लोचा खाए तो आगे तो फिर लोचा खाओगे, लेकिन परेशान ना हो, वहां भी हम पोछा मरवा के क्लीन करा करके उसको भी समझाएंगे, परेशान कहीं हो रहे हो। तो यहाँ पे क्या हुआ, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो वो अभिलंब से दूर हटती है। यहाँ पे अभिलंब की ओर झुकी थी, यहाँ अभिलंब से दूर हटेगी। ये था हमारा प्रकाश का अपवर्तन। ये बात मुझे लगता है जहां तक मैं सोच रहा हूं कि मेरे बच्चे मेरे टेढ़े मेढ़े तरीके से इसको तो समझ लिए होंगे। तो अब इसके कुछ नियम कानून भी तो होते हैं भैया, ऐसे थोड़ी हो गया, कुछ नियम कानून भी हैं, बिल्कुल हैं, इनके दो नियम कानून हैं। वो ऐसे बताइए सर क्या होते हैं, तो ये इनके नियम कानून भी हम लोग देख लेते हैं, बिल्कुल देख लो। तो ये, ये बात जान लो, ये तो हमने वही बताया ना कि जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो उसकी चाल धीमी हो जाती है, तो अभिलंब की ओर झुक जाती है। वही वही जो मैंने बताया ना, सेम वही चीज़ है, इसमें कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। अब आगे आओ, तो ये हमारे क्या हैं, इसके दो नियम हैं। क्या हैं? दो नियम प्यारे प्यारे। कौन से? आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा दोनों माध्यम को पृथक करने वाले पृष्ठ पर आपतन बिंदु पर अभिलंब सभी एक ही तल में होंगे। अरे सिंपल से देखो, फिर से बता दे रहा हूं कि क्या है, क्या कह रहा है कि आपतित किरण और अपवर्तित किरण, क्या है? आपतित किरण और अपवर्तित किरण और अभिलंब, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होंगे। सिंपल, इतना आसान से। क्या है? आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होंगे और कुछ बोलने की जरूरत नहीं। क्या बोलते हो? आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब, इतना याद रखना। आपतित, अपवर्तित और अभिलंब तीनों एक ही तल में होंगे, काम खत्म, बस एक ही तल में। ये कुछ और ज्यादा कहने वाले नहीं, सिंपल। मैं इतना भले लिखा है, अगर एग्जाम में प्यार से कोई पूछ ले कि भैया बताओ नियम, तो कह देना कुछ नहीं, याद रखना इसे, आपतित किरण, अपवर्तित किरण और अभिलंब तीनों एक ही तल में होंगे, बस। उसके अलावा फिर उसकी हिम्मत नहीं कि आपकी बात को काट दे, अगर ऐसा करे तो आप उसको काट देना, अरे मर्डर मत कर देना मेरा क्या बात करके, तो बस बस बोल रहा हूँ, परेशान न हो। आगे देखो क्या कह रहा है, प्रकाश के किसी निश्चित रंग तथा निश्चित माध्यम के युग्म के लिए आपतन कोण की ज्या, याद रखो क्या, आपतन कोण की ज्या, अरे ज्या को कहते हैं साइन, क्या है ज्या, यानी यहाँ पे देखो साइन लिखा है, और अपवर्तन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात स्थिर यानी कांस्टेंट होता है। क्या होता है? कांस्टेंट होता है। ये उसका दूसरा नियम होता है। इस नियम को स्नेल का नियम कहते हैं। क्या है? स्नेल का अपवर्तन नियम भी कहते हैं या स्नेल का नियम भी कहते हैं। क्या कहता है कि यहाँ पे कि निश्चित माध्यमों के युग्मक के लिए, क्या कहा है? निश्चित माध्यमों के युग्मक के लिए आपतन कोण की क्या ज्या। अब यहाँ पे क्या था, जैसे ये था, ये हमारा ये आपतन कोण होता है। क्या होता है? आपतन कोण। क्या होता है? आप देखो अपवर्तित किरण के साथ जो कोण बनता है उसे हम आपतन कोण कहते हैं। और यहाँ पर इसको भैया मान लो चलो हम ले लिए हैं विरल से सघन में, तो यह विलंब की ओर झुक जाएगी, तो ये जो कोण होता है ये क्या होता है? अपवर्तन कोण होता है। क्या होता है? अपवर्तन कोण, आपतन कोण और ये अपवर्तन कोण आर. तो वही कह रहा है कि किसी, देखो बहुत थोड़ा दिया है एक्सप्लेन करके, मेरे बच्चे बहुत ज़्यादा सीख जाए उसी के लिए बता रहा है कि प्रकाश के किसी निश्चित रंग, कोई एक, एक निश्चित जो सात रंग होते हैं ना, तो वही कह रहा है किसी निश्चित रंग निश्चित माध्यम के युग्मक के युग्म के लिए, कोई जो माध्यम है ना वो भी निश्चित नहीं है, बार बार हर समय बदल रहे हो ना ना ना, क्या निश्चित माध्यम के युग्म के लिए आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या यानी इसका साइन और इसका साइन का अनुपात, अनुपात हमेशा याद रखना, जब बोल दे तो अपॉन में कर देता है, काम खत्म, याद रखना। आप अनुपात स्थिर होता है, इसे स्नेल का भी नियम कहते हैं, इतना बस याद रखना। इसे क्या किसका कहते हैं, स्नेल का अपवर्तन का नियम या स्नेल का नियम कहते हैं। आपके एग्जाम में ये पूछ भी लेता है कि स्नेल का नियम कहते हैं किसे कहते हैं, तो वही बता देना यही कि इसका अपवर्तन का दूसरा नियम स्नेल का नियम होता है, लेकिन एक्सप्लेन कर देना कि क्या होता है। अब आगे देखो, तो वही कहता है sine I upon sine R equal to क्या, कांस्टेंट यानी एन। ये होता है हमारे अपवर्तन का दूसरा नियम। किसका, अपवर्तन का दूसरा नियम। मेरे को पता है, मेरा बच्चा इसको भी समझ चुका है कि क्या होता है क्या नहीं होता है। नहीं होता है, नहीं समझ में आया है तो मैं जानता हूँ दोबारा फिर से पीछे करेगा और फिर से देख लेगा। कर लोगे ना, नहीं किए तो समझ लेना, क्या समझ लोगे, अरे हो जाएगा, परेशान क्या होते हो। अब देखो यहाँ पर ही लोचा है बढ़िया, क्रांतिक कोण ये क्या होता है, ये बात याद रखना, इसको इंग्लिश में कहते हैं क्रिटिकल एंगल। यही तो बहुत क्रिटिकल है, बच्चे अक्सर इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, भैया इसका लोचा क्या है, बहुत कंफ्यूज रहते हैं कि क्रांतिक कोण क्या होता है। तो भैया उस क्रांतिक कोण को हम लोग क्लियर करके इसकी धज्जियाँ और इसका क्या है, फायर ब्रिगेड के मिसाइल लगवा के इसको उड़ा देंगे। हाँ बिल्कुल। तो कह रहा है सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण, क्या कह रहा है, सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण, सघन माध्यम यानी अब याद रखना प्रकाश की किरण किस माध्यम से किस माध्यम में जाएंगी, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाने वाली है मेरे लल्ला। कहाँ से, सघन माध्यम से विरल माध्यम में। माइंड में रखना, ये नहीं लोचा खा जाओ, लोचा खाए तो फिर क्या ही गड़बड़ हो जाएगी मेरे लल्ला। आगे आओ, तो कह रहा है, सॉरी सॉरी मेरे, अब आगे देखो, तो प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी। मैंने स्टार्टिंग में बताया था जब अपवर्तन पढ़ा रहा था कि आगे वाले जो दोनों नियम हम लोग पर दो चीज और पॉइंट जानने वाले हैं ना, वो उसी बेस्ड है कि जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से किस में जाए, विरल माध्यम में, बिल्कुल। तो अब आओ सब हम लोग देख लेते हैं कि प्रकाश किरण क्या हो रही है, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी। तो ठीक है, सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण, यानी सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में बने अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है, उससे क्रांतिक कोण कहते हैं। अच्छा, क्रांति मतलब 90 डिग्री कुछ समझ नहीं आया, तो ये है ना, और अभी हम जिंदा हैं, तो क्या है वो वेलकम मूवी वाला डायलॉग, अभी हम जिंदा हैं, फैसला तो हमें ही करना है, यानी समझाना तो मेरे ही को ही है, तो परेशान क्या बात होते हो। तो क्या है कि जब विरल माध्यम में क्या हो रही है, सघन माध्यम में जा रही है, ठीक है हम ले जाएंगे। अब हमारा मन हुआ कि इस जो प्रकाश की किरण जो आपतित हो रही है, ये लोच ऐसे था, हमने क्या किया, तो देखो जब यहाँ से आ रही तो इसको ऐसे जाना चाहिए था, लेकिन गई कैसे, ऐसे गई। हमने क्या किया, इस प्रकाश की किरणों को यूं पकड़ा और यहाँ से इसको झुका दिए, मतलब ये ऐसे जा रही तो अब यहाँ बताओ हमने इसको इतना झुका दिया। अब जैसे हमने ये झुकाया तो भाई ये बताओ जाना इसको वैसे चाहिए था, अब कैसी चली जाएगी, ये चली जाएगी ऐसे। मतलब अब क्या हुआ, प्रकाश की किरण को जाना ऐसे, देखो हर बार क्या होगा, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, यानी अभिलंब से तो दूर हटेगी ही हटेगी। अब लेकिन क्या हुआ कि हमने इतना झुका दिया कि प्रकाश की किरण उस माध्यम में जा ही नहीं रही है, वो क्या हो गई, तल के बराबर जा रही है। जैसे तल में है ना, एकदम तल के बराबर जा रही है, तल के और उसके बीच में कोई एंगल ही नहीं रह गया, मतलब तल के लिए वो क्या जीरो डिग्री बना रही है, और अभिलंब से वो कितने डिग्री पे हो गई, 90 डिग्री। यहाँ पर देखो प्रकाश की किरण को हमने झुका दिया, अब प्रकाश की किरण को जैसे झुकाया तो ये क्या कर रही है, क्या कर रही है, अभिलंब से 90 डिग्री का कोण बना लिया। बिल्कुल यहाँ पर देखो एंगल तो कम बन रहा था ना, यहाँ पर, यहाँ पे जितना भी 60 70 75 जो भी बन रहा था, लेकिन अब कितना बनने लगा, 90 डिग्री। जब 90 डिग्री बनने लगता है तो वही क्या है, क्रांतिक कोण कहलाता है। फिर से सघन माध्यम में बना वह आपतन कोण जिसके लिए विरल माध्यम में बने अपवर्तन कोण का मान 90 डिग्री होता है, उसे क्रांतिक कोण कहते हैं। इसे सी से प्रदर्शित करते हैं। बस इतना ही तो था, इतने में तुम लोग कंफ्यूज रहते थे, इतने में परेशान रहते थे। तो बस याद रखना क्या होता है कि जब प्रकाश की किरण एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो अभिलंब से दूर हटती, क्या आती है, अभिलंब से दूर हटती है। तो ठीक है, हम हटती थी, हमने और हटा दिया, क्या कर दिए भैया का और उठा दबा दिए, और जैसे दबाए बेचारी वो दूसरे माध्यम में जाने के बजाय उसी तल के बराबर चली गई। लो तो क्या हो गया, 90 अभिलंब क्या हो गई, वो क्या है, लंबवत हो गई। क्या हो गई, वो अभिलंब के लंबवत हो गई, जिसे अब हम क्या है, क्रांतिक कोण कहते हैं। ये देखो अभी यहाँ पर देखो प्यारा सा आई दिख रहा था ना, आपतन कोण दिख रहा था, वही आपतन कोण अब क्या हो गया है मेरे प्यारे लाला, क्रांतिक कोण हो चुका है। वो आपतन कोण जो क्या था, आई, वो जो आपतन कोण था अब वो क्रांतिक कोण बन चुका है। उसका बेचारे का रूप, नाम, रंग, कलर, भेद सब चेंज हो चुका है। यानी आपतन कोण से क्या बन चुका है, क्रांतिक कोण। कब बना, जब अप-, अपवर्तित किरण क्या करने लगी, अब अभिलंब से 90 डिग्री के कोण बना दी। बस इतने के लोचा था, बस क्लियर हो गया। अभी तक मुझे पता है कि अब किसी बच्ची को क्रिटिकल एंगल में दिक्कत नहीं होगी, वो एक्सप्लेन करके इमेज बना के बता देगा कि जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है तो उसके लिए क्या आप क्या कह रहा है कि बनने वाले माध्यम के विरल माध्यम सघन माध्यम में बनने वाला आपतन कोण क्या है, आपतन कोण के लिए जो अपवर्तन कोण का मान होगा वो क्या होगा, 90 डिग्री होगा। अपवर्तन कोण का मान कितना हो जाएगा, अगर 90 डिग्री हो जाएगा तो उसे हम क्या कहेंगे, क्रांतिक कोण। क्या कहेंगे, क्रिटिकल एंगल। क्या कहेंगे, और इसको सी से प्रदर्शित करते हैं, ई तो याद रखना। और सी से क्यों कहते हैं, क्योंकि ये क्रिटिकल एंगल होता है। क्या होता है, क्रिटिकल एंगल होता है। अब आगे हमारा एक और टॉपिक फंसता है, लोचा होता रहता है बच्चों की, ये क्या मुद्दा है।
हमारा ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन ये क्या होता है? तो बच्चों इसमें भी कोई परेशान होने वाली बात नहीं, बहुत इजी सा टॉपिक है। हाँ, इसमें भी क्या हो रहा था कि हमने क्रांतिक कोण देख रहे थे ना, हमने क्या हो रहा था कि झुकाए दिए तो क्या हो, तल के लंबवत हो गई। क्या हो गई? तल के मतलब कि अब वो अभिलंब के लंबवत हो गई, यानी तल के बराबर सफर करने लगी, जैसे तल था उसी तल के बराबर साथ में प्रकाश की किरण जाने लगी। तो यहाँ पर क्या होगा, जब प्रकाश की किरण क्या है सघन माध्यम से विरल माध्यम प्रवेश करती है एवं आपतन कोण का मान क्रांतिक कोण से अलग हो जाए। अरे वो याद है ना, ये, ये प्रकाश किरण यहाँ पे क्रांतिक कोण था, ये, ये आई क्या बन चुका था, क्रांतिक कोण कर रहा है। तो अब कह रहा है कि आपका क्रांतिक कोण से भी ज्यादा हो जाए, मतलब ये सी से क्या हो जाए, बड़ा हो जाए, क्या हो जाए, सी से बड़ा हो जाएगा, तो वो क्या हो जाएगा, वो होता है तब विरल माध्यम में प्रकाश का अपवर्तन नहीं होता है। तो भैया क्या होता है कि अब जब ये हो, अब यहाँ देखो, जब ये सी था, क्या था, क्रिटिकल एंगल, तो ऐसे प्रकाश की किरण जा रही थी, क्या जा रही थी, ऐसे तल अभिलंब के लंबवत। तो भैया अब क्या हो जाएगा कि जब वो जैसे ही हमने सी से इसको बढ़ाया तो ये क्या करेगी, प्रकाश की किरण अब भाई यहाँ तल में भी नहीं जाएगी, तल के साथ भी नहीं रहेगी, अब भाई तू उधर जाएगी नहीं, कहेगी भैया हमारा दूसरे माध्यम से नाता छूट चुका है, हमने उससे ब्रेकअप कर लिया है, उससे हमें अब कोई फर्क नहीं पड़ता, अब हम उसके पास नहीं जाएंगे। यानी क्या हो जाएगा, बल्कि संपूर्ण प्रकाश परावर्तित होकर के सघन माध्यम में ही वापस लौट आता है, मतलब प्रकाश की किरण उस माध्यम में जाकर के उधर ही वापस लौट जाता है। इस परिघटना को पूर्ण आंतरिक परावर्तन या टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन कहते हैं। अरे फिर से इसको थोड़ा इमेज में देख लेते हैं कि क्या होता है, तब तो आगे मचाएगी अच्छे से। पूर्ण आंतरिक परावर्तन की घटना में प्रकाश का अपवर्तन नहीं होता, मतलब एक फैक्ट है कि पूर्ण आंतरिक जब परावर्तन की जब घटना होगी तो यहाँ अपवर्तन के लोचा ही खत्म हो चुका है, लोचा ऐसे ही पोछा मर चुका है, काम खत्म हो गया है। संपूर्ण प्रकाश तल से परावर्तित होकर उसी माध्यम में वापस आ जाएगा। मतलब यहाँ पर क्या होगा कि प्रकाश जब उस माध्यम तो दो हैं याद रखना, लेकिन वो उस माध्यम में जाएगा ही नहीं, प्रकाश से कांच में भी नहीं जाएगा, कांच जो भी है, मैं यहाँ पे बता रहा हूँ कि ऐसे जब ऐसे एंगल पे आएगी, चाहे वो किससे हमारा क्या है वायु से अगर भी प्रकाश में कांच में जा रही है या क्या है वायु से हमारे किसमें जा रही होगी, जल में भी जा रही होगी, पानी में भी, कहीं पर भी भेज रहे हैं दूसरे माध्यम में, वो जाएगी ही नहीं अगर इस एंगल से होगा। तो वही कह रहा है, सॉरी उल्टा बोल रहे, सघन से विरल में जाती है, यानी क्या है पानी से अगर वायु नहीं जाएगी या फिर कांच से वायु नहीं जाएगा, कब, जब उसका मान किसका, आपतन कोण का मान किससे, क्रांतिक कोण, किसे, क्रिटिकल एंगल भैया, कट क्रिटिकल, जिसको अब क्या हो जाएगा यहाँ पर देखो, ये क्या करने वाली प्रकाश की किरण नाता तोड़ने वाली है। और बात याद रखना, ये सारा खेला केवल किसमें हो रहा है, विरल माध्यम से सघन माध्यम में। ये बस माइंड में रखे रहना कि क्रान्तिक कोण हो या पूर्ण आंतरिक परावर्तन हो, दोनों का लोचक केवल किस पे डिसाइड करेगा, सघन माध्यम से विरल माध्यम में, विरल से सघन में होने वाला नहीं है। बात माइंड में जहां भी रखना, कोपचे में छिपा के रख लो। क्या हो रहा था, ये प्रकाश की किरण आई, बेचारे ऐसे जानी चाहिए थे ना, जाकर के थोड़ा सा मुड़ गई, मतलब कि अपने रास्ते से भटक गई। इसको भटकने के बाद अब क्या ही बताएं, भटकती जा रहे हैं, आजकल लोग भी भटक जा रहे हैं, तो रास्ते में गुरु ही लाता है, हम भी लाने की कोशिश करेंगे लेकिन यहाँ पर नहीं ला पाएंगे। अब यहाँ पे क्या हुआ, हमने क्या किया, अब प्रकाश की किरण देखो आई था, यहाँ पर सी हो चुका। कब सी हो जाएगा, जब अपवर्तित किरण अभिलंब से 90 डिग्री बना देगी। अभिलंब से कितना डिग्री, 90 डिग्री। इसने क्या है, 90 डिग्री बना डाला। क्या कर दिया हमने, इतना झुका दिया कि ये 90 डिग्री बनाने लगी। कौन, अपवर्तित किरण। फिर क्या हुआ, हमने क्या किया, देखो यहाँ से भी था, हमने एंगल बढ़ाया तो क्या हुआ, सी हुआ। क्या हुआ, यहाँ से जब एंगल हमने इसको प्रकाश किरण दबाए तो सी हुआ। अब सी से भी नीचे दबा देंगे तो प्रकाश की किरण इस माध्यम में न जा करके पुनः उसी माध्यम में परावर्तित हो जाएगी, लौट जाएगी। अच्छा, परावर्तित क्या होता है, परावर्तन का भैया भैया आसान भाषा में समझो कि भैया कौनो का गेंद मार दी, पटक के कतो चली गई, मतलब कि कोनो जगह का है फेंको और उधर पथरा आएगा हमें मुड़े में लग जा रहा है, मतलब कि आ, फेंको और आगे वापिस आ जाए, यही परावर्तन होता है। और ये कतो भी फेंको कतो से भी वापिस आ जा रहा है, साफ साफ परावर्तन हो रहा है। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है, फिर प्रकाश की किरण को ऐसा फेंके, तल से टकराया, ऐसे एंगल में फेंके कि उसमें गया ही नहीं, टकरा के उसी माध्यम में वापस आके मुँह में पटाख से लगा, अरे यार धोखा हो गया, ये क्या कर डाले हम। बिल्कुल यहाँ पे क्या हुआ, इस माध्यम में गया ही नहीं, बेचारा पलट के उसी माध्यम में वापस लौट गया। बहुत दुख भरी कहानी है, चोटें आ गई, जो सोचा था वो हुआ नहीं। तो यही क्या कहलाया हमारा पूर्ण आंतरिक परावर्तन कहलाया है। प्यारा सा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, मतलब कि एक माध्यम से दूसरा माध्यम में इसके जाने की नौबत ही नहीं आई। यहाँ तक थी ये आपके क्या है, जो अभी तक मैं जाना तो ये तीन में ऐसे है तो बच्चे बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हैं, क्या होता है दोनों क्या देखना, कौन से क्रान्तिक कोण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन, दोनों में क्या होता है, प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएंगे। ये माइंड हमेशा बना के रहना। और यहाँ तक मुझे पता है मेरा सारा बच्चा इसको ढंग से समझ चुका है और यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं रही है। और इतना अच्छे से समझना, अगर नहीं आए तो फिर से एक बार वीडियो देखना, लेकिन अगर कोई दोबारा पूछे ना, कसम से उसको क्या है, केवल बताओ नहीं, उसको पढ़ा सको कि यार ये क्रान्तिक कोण अपवर्तन और हमारा ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता क्या, उनको पढ़ा डालना, ऐसा सीखना चाहिए। तब तक के लिए क्या है, नमस्कार, जय हिंद। और ऐसी वीडियो के साथ आपसे मिल करके अपनी चीज़ों को साझा करते रहेंगे। क्या बस मन लगा के क्या है, आप वीडियो को देखते रहिए और लाइक करते रहिए, कमेंट करते रहिए, शेयर करते रहिए। जय हिंद।